क्या महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के बाद गिर जाएगी केंद्र की एनडीए सरकार? क्या अगर महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी तो नीतीश नायडू बीजेपी को बड़ा झटका देंगे? क्या मोदी सरकार से समर्थन वापस लेने की तैयारी में है नीतीश बाबू और chandrababu naidu? ये हम क्यों कह रहे हैं और क्यों इस बात की चर्चा हो रही है कि महाराष्ट्र चुनाव से पहले ये बयान, ये भविष्यवाणी सुर्खियों में है? ये इसलिए भी क्योंकि महाराष्ट्र चुनाव से पहले इस वक्त बयानबाजी का दौर जारी है और कुछ ऐसा ही बयान, ऐसी ही भविष्यवाणी सुर्खियों में है। दरअसल महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के लिए वोट डालने से पहले तमाम दावे किए जा रहे हैं। इसमें कोई नेता अपनी सरकार बनाने की बात कर रहा है, कोई विपक्ष की मात देने की बात कह रहा है। आरोप प्रत्यारोप का पूरा दौर चल रहा है और इस बीच ठाणे जिले के मुंब्रा कलवा विधानसभा क्षेत्र से राष्ट्रवादी शरद पवार गुट के नेता यानी एनसीपी शरद गुट के उम्मीदवार जितेंद्र आव्हाड ने मुंब्रा के चंद्रनगर में चुनावी सभा को संबोधित किया और केंद्र सरकार और महाराष्ट्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। इसके साथ ही एनसीपी शरद गुट के नेता ने चुनाव परिणामों को लेकर चौंकाने वाला दावा किया। उन्होंने कहा कि अगर महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी की सरकार बनी तो केंद्र की मौजूदा एनडीए सरकार अपना समर्थन खो देगी। और आप सब जानते हैं कि मोदी सरकार 3.0 में एनडीए का जो गठबंधन है उसमें सबसे प्रमुख जो दो हैं जिनकी वजह से सरकार चल रही है वो है chandrababu naidu और nitish kumar. महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव और उसके परिणामों से पहले शरद पवार गुट के नेता जितेंद्र आव्हाड ने यह दावा किया कि अगर महाराष्ट्र में एमवीए सत्ता में आई तो जेडीयू के nitish kumar और टीडीपी के chandrababu naidu बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार से अपना समर्थन वापस ले लेंगे। आपको बता दें, मुंब्रा कलवा विधानसभा क्षेत्र के मौजूदा विधायक जितेंद्र आव्हाड ने राज्य की वित्तीय अस्थिरता को लेकर एकनाथ शिंदे सरकार पर भी हमला बोला है। बीजेपी और आरएसएस पर देश में शांति भंग करने का आरोप लगाया है। ठाणे के पास मुंब्रा में एक रैली थी, उन्होंने वहां दावा किया, यानी जितेंद्र आव्हाड ने वहां दावा किया कि अगर 20 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के बाद विपक्षी दल महाविकास अघाड़ी की सरकार बन जाती है महाराष्ट्र में, तो केंद्र में बीजेपी के सहयोगी nitish kumar और chandrababu naidu उनका समर्थन करना बंद कर देंगे, यानी बीजेपी का समर्थन नहीं करेंगे। जितेंद्र आव्हाड आगे कहते हैं कि बीजेपी के नेतृत्व वाली महायुति सरकार पुलिस के वेतन जैसे आवश्यक खर्चों को भी पूरा नहीं कर पाती है। उन्होंने कहा कि उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने अपने चाचा और पार्टी के संस्थापक शरद पवार को संगठन की गतिविधियों से अलग कर दिया था। उन्होंने अजीत पवार पर आरएसएस की विचारधाराओं की ओर भटकने का भी आरोप लगाया। आव्हाड का यह दावा है कि बीजेपी के नेतृत्व वाली महायुति सरकार राज्य में सांप्रदायिक हिंसा को रोकने में विफल रही है और इस्लाम के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करने के आरोपी धार्मिक नेता रामगिरी महाराज के साथ मंच साझा करने के लिए सीएम एकनाथ शिंदे की आलोचना भी कर रहे हैं।
उन्होंने मतदाताओं से जागरूक होकर जुल्मों के खिलाफ लड़ाई में शामिल होने की अपील की। जितेंद्र आव्हाड शरद गुट के एनसीपी के नेता हैं और लगातार इस तरीके के बयानों को लेकर सुर्खियों में रहे हैं। वो हमेशा हमलावर रहते हैं बीजेपी के ऊपर और अब उनकी ये भविष्यवाणी कह लीजिए, चाहे उनका ये दावा कह लीजिए, निश्चित तौर पर बीजेपी के होश उड़ाने के लिए काफी है। आपको बता दें, जेडीयू और टीडीपी बीते वक्त में बीजेपी की सहयोगी रह चुकी है और कुछ मुद्दों पर मतभेद के कारण एनडीए से बाहर भी रही थी। वहीं एलजेपी यानी लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान का विरोधी गुट एनडीए का हिस्सा बना रहना और आरएलडी प्रमुख एनडीए में शामिल होना, ये सब कुछ जो है एक बहुत सतही बात के रूप में राजनीतिक विश्लेषक भी देखते हैं। यानी हो सकता हो ये साथ रहें भी और हो सकता हो ये साथ ना भी रहें, लेकिन इनसे ज्यादा जिस तरीके से जितेंद्र आव्हाड इस वक्त दावा कर रहे हैं कि ये दो चेहरे यानी टीडीपी के chandrababu naidu और जेडीयू के nitish kumar एमवीए की महाराष्ट्र में सरकार बनते ही बीजेपी का समर्थन वापस ले लेंगे, यानी बीजेपी के समर्थन से चल रही जो एनडीए की, इनके समर्थन से जो चल रही एनडीए की सरकार है वो पूरी तरह से गिर जाएगी। इस तरीके का दावा जितेंद्र आव्हाड कर रहे हैं। उनके इस बयान के बाद कहा जा रहा है कि पीएम मोदी के लिए इन दलों को एनडीए में बनाए रखना टेढ़ी खीर साबित होगा, क्योंकि बीजेपी को इनकी मांगों के आगे झुकना पड़ सकता है। इस तरीके की बात जितेंद्र आव्हाड के बयान के बाद चर्चा में है। कुछ राजनीतिक जानकार ये भी कहते हैं कि एनडीए में बीजेपी का बाकी के कई दलों के साथ वैचारिक समानता दिखाई नहीं पड़ती। अब सवाल ये उठ रहे हैं कि नरेंद्र मोदी कुर्सी पर बने रहने के लिए chandrababu naidu, nitish kumar और चिराग पासवान जैसे सहयोगियों को भला साथ कैसे रखेंगे। इनमें जनता दल यूनाइटेड और तेलुगु देशम पार्टी अहम है। जैसा कि हमने शुरुआत से कहा कि जेडीयू और टीडीपी के सहयोग से ही एनडीए की सरकार 3.0 में बनती हुई दिखाई पड़ी है। 16 सीटें जेडीयू ने जीती थी और 12 सीटें तेलुगु देशम पार्टी की थी, chandrababu naidu की थी। हालांकि 7 सीटों वाली शिवसेना, एकनाथ शिंदे गुट, 5 सीटों के साथ लोक जनशक्ति पार्टी, रामविलास पासवान गुट और उत्तर प्रदेश की 2 सीटें जीतकर संसद में आया राष्ट्रीय लोकदल भी बीजेपी के लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन जो बड़ी संख्या, बड़े नंबर हैं, वो टीडीपी और जेडीयू के ही हैं। इस बीच शरद गुट के नेता जितेंद्र आव्हाड के इस बयान के बाद अब सवाल उठता है कि क्या सच में महाराष्ट्र में अगर महाविकास अघाड़ी की सरकार बन जाती है तो nitish kumar और chandrababu naidu एनडीए सरकार से अपना समर्थन वापस ले लेंगे। महाविकास अघाड़ी यानी कि उद्धव ठाकरे की शिवसेना, शरद पवार की एनसीपी और कांग्रेस इसका हिस्सा है। महाराष्ट्र में इंडी गठबंधन के इन सदस्यों को महाविकास अघाड़ी के रूप में जाना जाता है। अब देखना यह है कि शरद गुट के नेता जितेंद्र आव्हाड का यह दावा कितना सच होता है। 23 नवंबर को जिस तरीके से परिणाम आएंगे उससे यह स्पष्ट होगा कि जितेंद्र आव्हाड का यह दावा, ये भविष्यवाणी कितना काम करती हुई दिखाई पड़ेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।